सुप्रीम कोर्ट ने लंबी बहस सुनी थी, उसमें कई ऐसे वकील लोग भी थे जो प्रामाणिक रूप से मोदी सरकार के कई विरोध के केस करते रहते हैं, ये उनका विवेक है। आज सुप्रीम कोर्ट ने अपने रिजर्व जजमेंट को सुनाया है और मैं इसके एक पैराग्राफ को पढ़ना चाहता हूं। There is no statutory prohibition on contributions made to NDRF and the contribution to PM, PM Care Fund are voluntary. Funds collected by PM Care Fund are entirely different and these funds are funds of charitable trust. This fund need not be transferred. उन्होंने इसको डिसमिस कर दिया है। बाकी जजमेंट विस्तार की बात है, उसमें नहीं जाऊंगा। एक बहुत महत्वपूर्ण बात जानना चाहिए कि पीएम केयर फंड से अब तक 3100 करोड़ रुपए दिए गए हैं कोरोना की लड़ाई में, जिसमें 2000 करोड़ सिर्फ वेंटिलेटर के लिए दिए गए। और आज देश को बताते हुए आप सबों के माध्यम से प्रसन्नता होती है कि 50,000 वेंटिलेटर पीएम केयर फंड के द्वारा दिए गए पैसे से उपलब्ध कराए गए हैं, जो आजादी के बाद के आज तक के इतिहास के हाईएस्ट हैं। The 50,000 ventilators provided to take care of emergency needs of corona patients is the highest since independence as far as ventilator provisions are concerned. लगभग 1000 करोड़ दिए गए हैं राज्यों को जो हमारे प्रवासी मजदूर आए उनकी व्यवस्था करने के लिए, और लगभग 100 करोड़ रुपए दिए गए हैं कोरोना के खिलाफ वैक्सीन के अनुसंधान में मदद के लिए। तो 3100 करोड़ की बड़ी राशि कोरोना की लड़ाई के लिए दी गई है। हमारे पार्टी के मंच से आपको बताया गया है और मीडिया में भी आया है कि किस तरह डॉक्टर मनमोहन सिंह की सरकार के समय राजीव गांधी फाउंडेशन को एनडीआरएफ से पैसे दिए गए थे। आज मैं उसको दोहराऊंगा नहीं। और आपने यह भी सुना होगा कैसे 100 करोड़ रुपया बजट के प्रोविजन में भी किया गया था राजीव गांधी फाउंडेशन के लिए।
राजीव गांधी फाउंडेशन एक फैमिली फाउंडेशन था, आपको पता है। और आपने ये भी सुना होगा कि राजीव गांधी फाउंडेशन को चीन के एम्बेसी से और चीन की कम्युनिस्ट पार्टी से भी मदद मिली थी। ये चर्चा यहाँ से हमारे प्रवक्ता मित्र कई, कई बार कर चुके हैं। और आपको यह भी मालूम होगा कि राजीव गांधी फाउंडेशन ने जो अपनी रिपोर्ट बनाई थी, उस रिपोर्ट में यह भी कहा था कि भारत चीन के रिश्तों को सुधारने के लिए भारत का बाजार चीन के लिए खोलना जरूरी है। You would recall that on behalf of the party we have shown the report of the Rajiv Gandhi Foundation, whereby a special study was done which inter alia recommended that Indian markets needs to be opened for Chinese products to make the relationship more stronger. तो राजीव गांधी फाउंडेशन को कहाँ से किससे क्या-क्या मदद मिली है ये आप सभी जानते हैं। एक बात तो मुझे आपको बताना है जो समझना बहुत जरूरी है कि जो PMCARES fund है ये एक रजिस्टर्ड पब्लिक ट्रस्ट है, रजिस्टर्ड पब्लिक ट्रस्ट। और जो आपके prime minister national relief fund है जिसे कहते हैं पीएमएनआरएफ, ये 1948 में बनाया गया था by an oral observation of the then prime minister. ये पीएमएनआरएफ जो 1948 में बना था, ये जो हमारे रिफ्यूजी आ रहे थे पाकिस्तान से, उनकी आवश्यकताओं के लिए या कोई कभी अर्थक्वेक आ जाए या बाकी आ जाए, इसके लिए था। जबकि ये जो PMCARES है ये एक रजिस्टर्ड पब्लिक ट्रस्ट है जिसके प्रधानमंत्री अध्यक्ष हैं और ये कोविड ऐसी इमरजेंसियों के लिए बनाया गया है। ये बात समझना बहुत जरूरी है। दोनों में बहुत अंतर है। अब मुझे आपको बताते हुए कभी-कभी आश्चर्य भी लगता है, मैं नाम तो नहीं लूँगा, कि ये जो पीएमएनआरएफ है इसके एक कांग्रेस के बहुत सक्रिय सीए जो मंत्री भी थे, थ्रू आउट सीए वही रहे। अब ये भी आप समझ सकते हैं और इससे अधिक बोलने की आवश्यकता नहीं है। Transparency is writ large in the PMCARES fund, both in terms of legal requirement and both in terms of transparent management of funds received on a voluntary basis. इसमें पूरे फंड वॉलंटरी रूप से आते हैं तो आज हमारी सरकार के छह साल पूरे हो गए, हम सातवें साल में हैं और बहुत गर्व के साथ हम कहना चाहते हैं, और पिछले छह साल से मैं अपनी सरकार में मंत्री हूं प्रधानमंत्री के निर्देश पर। हमारी सरकार ईमानदारी से काम करती है और अभी तक एक भी भ्रष्टाचार के आरोप लगाने की किसी को तथ्यों के साथ हिम्मत नहीं हुई। अब बाकी कुछ लोग अपना बोलते रहते हैं तो छोड़िए, उसके बारे में क्या कहना है। नरेंद्र मोदी की सरकार ईमानदारी से काम करती है, इसलिए जनता का आशीर्वाद मिलता है और वही ईमानदारी PMCARES fund में भी दिखाई पड़ती है। तो चूंकि ये बहुत दिनों से चल रहा था, कई हाईकोर्ट में केस फाइल करवाए गए PMCARES fund के खिलाफ, सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल, फाइल करवाए गए। इसके पीछे Rahul Gandhi की टिप्पणी होती थी, परिवार के लोगों की टिप्पणी होती थी और बहस करने वाले और पिटिशनर भी वही थे जिनका सरकार से विरोध रहता है। तो आज ये निर्णय आया तो मुझे लगा कि आपके सामने इसको रखना चाहिए पार्टी की ओर से। इसी से जुड़ा एक दूसरा महत्वपूर्ण विषय, और यह बात हम बड़ी जिम्मेवारी से कहना चाहते हैं कि कोरोना एक बहुत बड़ा अभिशाप है, भारत ही नहीं दुनिया भर में। इसकी दवा जल्दी आ जाए, हम सबकी कोशिश है, दुआ तो है ही है। और जिस तरह से भारत ने प्रधानमंत्री की अगुवाई में कोरोना के खिलाफ जंग लड़ी है, तो जहां लोग एफ्लिक्टेड हुए हैं तो रिकवरी रेट है 70% प्लस, इस बात को समझा जाए। और कोई भी मृत्यु होती है तो दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन हमारा जो मृत्यु दर है वो भी तुलनात्मक दृष्टिकोण से बहुत कम है अगर आप पूरे मृत्यु दर को देखेंगे। Rahul Gandhi ने एक पहले दिन से देश की एकता को कमजोर करने की कोशिश की है कोरोना के खिलाफ लड़ाई में। याद करिए, प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि देश के doctor, nurses, paramedic staff, ambulance driver, सफाई कर्मचारी, पुलिस, मीडिया, इनके पक्ष में ताली बजाया जाए। याद होगा आपको, हेलीकॉप्टर से फूल बरसाए गए नर्सेज पर, डॉक्टर्स पर। Rahul Gandhi ने मजाक बनाया उसका कि ताली बजाने से क्या होगा। और आज पूरी दुनिया डॉक्टरों के पक्ष में सम्मान से ताली बजा रही है, जिसकी शुरुआत प्रधानमंत्री जी ने की थी।
जब लॉकडाउन आया तो Rahul Gandhi ने क्या कहा? लॉकडाउन से क्या होगा? उनकी बात उनकी सरकार चाहे पंजाब में है या राजस्थान में नहीं सुनती थी। वहाँ तो लॉकडाउन पहले ही कर दिया गया था, कर्फ्यू भी किया गया था। जब प्रधानमंत्री जी ने कहा कि पूरा देश देश में आशा के लिए दिया जलाए, मोमबत्ती जलाए, तो पूरे भारत ने दिया जलाया, आशा का दिया, संघर्ष, संकल्प और ऊर्जा का दिया। गरीब ने अपनी झोपड़ी में भी जलाया। Rahul Gandhi ने क्या किया, यह दिया जलाने से क्या होगा? जो आईसीएमआर, आईसीएमआर काम कर रहा था उस पर भी टिप्पणी करना। अब मैं बार-बार उन चीजों को मैं रिपीट नहीं करूँगा। और PMCARES fund पर भी हमला करना। तो Rahul Gandhi ने एक भी कसर नहीं छोड़ी और Congress Party ने जो कोरोना के खिलाफ लड़ाई को कमजोर किया जाए, राष्ट्रीय संकल्प को। I regret to say, in view of the conduct of Mister Rahul Gandhi, right from day one, he never spared any opportunity to weaken the national resolve in the fight, fight against Corona. और ये बात मैं आपसे इसलिए कहना चाहता हूँ कि बहुत सी पार्टियाँ जो Congress Party के साथ हैं, उनके नेताओं ने भी डॉक्टर नर्सेस के पक्ष में ताली बजाई और दीपक भी जलाया था। तो आज जब PMCARES fund पर यह फैसला आया है तो उनके द्वारा एक प्रायोजित षड्यंत्र का सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल निरस्त किया है उसको, और यह बिल्कुल ट्रांसपेरेंट फंड है PMCARES का। इसकी ईमानदारी से कार्रवाई हो रही है, पारदर्शी तरीके से इसका निवेश हो रहा है। मैंने बताया, रिपीट करूँगा, 2000 करोड़, लगभग 50,000 करोड़ वेंटिलेटर खरीदने के लिए, 1000 करोड़ मजदूरों के लिए, उनके, अ, पुनर्वास के लिए, और 100 करोड़ वैक्सीन को की खोज में मदद करने के लिए। तो जो वॉलंटरी बेसिस पर PMCARES में लोग डोनेशन दे रहे हैं अपनी इच्छा से, उसका सदुपयोग हो रहा है। और जब सुप्रीम कोर्ट ने मोहर लगाई है तो मुझे लगा कि आज पार्टी की ओर से हम ये चर्चा करें, आपको बताएँ और किस तरह से Congress Party और विशेष रूप से Rahul Gandhi के द्वारा राष्ट्रीय संकल्प को कमजोर करने की कोशिश की गई, जो कोरोना के समय सबसे अधिक आवश्यक, आवश्यक थी, उसकी भी चर्चा करना जरूरी है। That's all from my side. Open to questions.
एक मिनट रुक जाइए। यहाँ में।
चलो धन्यवाद। राहुल गा-, देखिए इसके दो विषय। पहला विषय है जो एक वॉल स्ट्रीट जर्नल में चीजें छपी हैं, वो विषय फेसबुक अपना तय करेंगे, ये उनकी पॉलिसी सिस्टम है। कल मैंने Rahul Gandhi के ट्वीट का जवाब ट्वीट पर दिया है, जिसको आपने देखा है, आपने चलाया भी है। वो पार्टी की ओर से प्रामाणिक स्टैंड आपके सामने है। जहाँ तक बाकी सवाल है, पार्टी के IT विभाग की ओर से बताया गया किस तरह 700 पेजेस जो बीजेपी के समर्थक के थे उसको हटा दिए गए फेसबुक के उस पर से, आपको मालूम है। तो यह भी एक सच्चाई है। बाकी इसके बारे में पार्टी के वरिष्ठ प्रवक्ता लोग बैठे हैं, आगे आपको बताएँगे। लेकिन मैं आपसे एक बात अवश्य कहूँगा, मैं किसी प्लेटफॉर्म का नाम नहीं लूँगा। अगर प्लेटफॉर्म पब्लिक प्लेटफॉर्म है तो हर विचार के लोगों को अपनी बात रखने का अधिकार है। If the platform in question is a public platform, then every Indian, regardless of his ideology or commitment, has got the right to convey his or her views on that platform. क्या यह सच्चाई नहीं है कि कुछ लोग समझते हैं कि उस प्लेटफॉर्म पर उनकी मोनोपोली होनी चाहिए, भले ही उनका राजनीतिक वजूद खत्म हो गया हो? It is a hard fact in the country. We need to know that people whose political base has shrunk like anything seek to dominate public discourse on these platforms. That is not right. जहाँ तक हेट वगैरह की बात है, अब ये चर्चा का विषय है और मैं स्टैंडिंग कमेटी पर कुछ बात नहीं कहूँगा क्योंकि वो पार्लियामेंट्री कमेटी है, उनका अपना तरीका काम करने का है, अपने नियमों के अनुसार वो काम करें। लेकिन अगर हेट स्पीच की बात है तो आज मैं पार्टी के प्लेटफॉर्म पर बैठा हूँ तो दो उदाहरण देना चाहूँगा। सोनिया गांधी ने कहा था अब आर पार की लड़ाई होगी, ये हेट स्पीच है या नहीं? और Rahul Gandhi ने दिल्ली में पब्लिक मीटिंग में कहा था कि देश के लोग प्रधानमंत्री को डंडे मारेंगे, ये हेट स्पीच है या नहीं है? It is a text book case of instigation for violence. ये समझना चाहिए, चर्चा होगी तो देखा जाएगा। That's all from my side. हां, एक एक मिनट। Rahul Gandhi जी ये समझते हैं कि जो हमारे लायक काम नहीं करता वो संघ, आरएसएस और बीजेपी के दबाव में है। अब इसके बारे में क्या कहा जाए, देश की जनता इसका जवाब देती रहती है। धन्यवाद। Thank you.